हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसे कि मैंने बैंक निफ्टी वाली वीडियो में आपको क्या बताया था, मार्केट साइडवेज रहा है तो उस वजह से हमें मार्केट में कोई मोमेंटम देखने को नहीं मिला, लेकिन काफ़ी बेहतरीन लर्निंग छिपी हुई है। एक एक चीज़ को ध्यान से समझिएगा। हम यहाँ पे पहले लॉजिक समझेंगे, फिर मंडे को क्या सिचुएशन हो सकती है, किन किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए, वो चीज़ हम देखेंगे। जैसे कि आपको यहाँ पे तीनों चार्ट दिखाई दे रहे हैं, निफ्टी 50 का भी, निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज का भी और बैंक निफ्टी का भी। यहाँ पे भी आपको साइडवेज मोमेंटम देखने को मिला, निफ्टी 50 में भी, निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में भी एक साइडवेज मोमेंटम देखने को मिला और बैंक निफ्टी में भी एक साइडवेज मोमेंटम देखने को मिला। पहली चीज कॉमन हो गई। दूसरी चीज की बात करें, गैप अप ओपनिंग देखने को मिली है, यहाँ पे भी आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली है और यहाँ पे भी आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली है। आइए अब मैं आपको एक लॉजिक समझाता हूँ। लॉजिक पहले समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार मैं वन डे के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूँ। वन डे के टाइम फ्रेम पे क्या डिस्कशन किया गया था कि यहाँ पे आपके लिए ऊपर एक रेजिस्टेंस जोन बैठा है, अगर फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम आता है तो यहाँ तक अपॉर्चुनिटी है, लेकिन अगर मार्केट सीधे ही रेजिस्टेंस जोन में ओपन हो रहा है तो नो ट्रेड, शांति से आपको बैठना है। ये चीजें डिस्कस की गई थी। रेजिस्टेंस जोन क्यों है? क्योंकि पहले ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के रूप में काम कर चुका है और हम जानते हैं अगर सपोर्ट जोन है उसका ब्रेकडाउन मिलता है तो वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता है। तो आपके लिए एक रेजिस्टेंस जोन है। वापस वहीं पे आ जाते हैं, क्योंकि ये दिखाना इसलिए जरूरी था कि मार्केट ने पहली चीज एक गैप अप ओपनिंग दे दी और हम जानते हैं बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग और बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, ये चारों एक तरह की चलती ट्रेन होते हैं और चलती ट्रेन में तब एंट्री ली जाती है जब प्लेटफॉर्म पे वो रुकती है या हमारे लिए एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करती है। तो पहली चीज हमें समझ में आया कि मार्केट ने एक बड़ी गैप अप ओपनिंग दे दी, जो कि हमें बता रहा है नो ट्रेड, क्योंकि ट्रेन के लिए रुकने का इंतजार करो और प्लेटफॉर्म का इंतजार करो। दूसरी चीज, इसने एक रेजिस्टेंस जोन में गैप अप ओपनिंग दी है। ध्यान से समझो मैं क्या समझा रहा हूं। अभी मैंने आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे दिखाया था कि मार्केट ने जो एक गैप अप ओपनिंग दी है रेजिस्टेंस जोन में दी है, तो रेजिस्टेंस जोन भी हमें ये कह रहा है कि भाई पॉजिटिव साइड तो गलती से भी मत चले जाना। गैप अप ओपनिंग भी हमें यही बता रहा है कि पॉजिटिव साइड या फिर नेगेटिव साइड गलती से भी मत चले जाना, इस ट्रेन को प्लेटफॉर्म पे रुकने देना। यहां तक चीजें समझ में आई, क्लियर हो रहा है ना? ये क्या हमें बता रहा है रेजिस्टेंस जोन? रेजिस्टेंस जोन बता रहा है कि भाई पॉजिटिव साइड अभी नहीं जाना है, पॉजिटिव साइड तब जाना है जब मार्केट रेजिस्टेंस जोन का ब्रेकआउट दे दे। तो एक क्लियर इंडिकेशन हमें मार्केट ने दे दी।
अब इस सिचुएशन पे मैं आपको क्या कहता हूं कि अपने ट्रेडिंग डे हाई मार्क करो और ट्रेडिंग डे लो मार्क करो, ठीक है। काफी लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है ट्रेडिंग डे हाई कैसे मार्क किया जाता है, ट्रेडिंग डे लो कैसे मार्क किया जाता है। मैं ऑलरेडी इस पे वीडियो बना चुका हूं, आपको चैनल पे मिल जाएगी, चैनल पे आप सर्च करेंगे वीडियोस में आपको वीडियो मिल जाएगी। अभी यहाँ पे आपने देखा कि भाई मार्केट ने ऊपर एक ये वाला जोन बना दिया और ऊपर एक रेजिस्टेंस जोन भी है, तो जब तक मार्केट रेजिस्टेंस जोन को नहीं निकालता पॉजिटिव साइड तो सोचना ही नहीं है। ये चीज क्लियर हो रही है यहाँ पे, तो पॉजिटिव साइड का तो कोई सिग्नल फिलहाल नहीं बन रहा है, ठीक है। कुछ भी मिलता रहे आपको, जैसे काफी लोगों ने सोचा होगा कि भाई ये ट्रेंड लाइन है इसका ब्रेकआउट मिल गया, यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन दिखाई दी होगी उसका ब्रेकआउट मिल गया, कुछ भी दिखाई देता रहे, हमें पता है ऊपर एक रेजिस्टेंस जोन है, ये सब हमारे लिए ट्रैपिंग है, फेक ब्रेकआउट। बेहतर अपॉर्चुनिटी तब मिलेगी जब मार्केट इस रेजिस्टेंस जोन को निकालेगा। क्लियर समझ में आया? नीचे मार्केट ने ये बना के दे दिया, ये ट्रेडिंग डे लो। अगर मार्केट ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन देता है तो ये बेहतर अपॉर्चुनिटी हो सकती है। क्यों हो सकती है? इसका पहला रीजन है, हम ये समझेंगे कि मार्केट रेजिस्टेंस जोन पे रेजिस्टेंस लेके रिवर्सल दिखा चुका है, पहली पॉसिबिलिटी हो सकती है। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, मार्केट ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दे रहा है, आपके लिए एक सेटअप क्रिएट कर रहा है। तीसरी चीज क्या हो सकती है, मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दी है, हो सकता है मार्केट इस गैप को फिल करने आ रहा है। जो सिचुएशन हमने सेकंड को देखी थी, मार्केट में एक गैप अप ओपनिंग दी, एक मोमेंटम आया, एक रिवर्सल आया, गैप को फिल किया, मार्केट फिर से बाउंस कर गया। इस तरह की सिचुएशन, मतलब कहीं ना कहीं अपने मार्केट प्रीवियस डे हाई पे सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया। यहाँ पे भी सेम ही सिनेरियो दे के चल सकते थे, अगर मार्केट ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दे रहा है तो आपका प्रीवियस डे हाई यहाँ पे बैठता है, हो सकता है मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले या फिर प्रीवियस डे क्लोजिंग पे सपोर्ट ले। लॉजिक था, एक सेटअप था, एक ट्रेड था। अब सोचो जिन्हें इन लॉजिक का पता है या जो ये वीडियोस देखते हैं उन्हें इन सेटअप का पता है, उन्होंने ट्रेडिंग नहीं की होगी। ईमानदारी से बताना कितने लोगों ने ट्रेडिंग की है, कितने लोगों ने नहीं की थी, क्योंकि क्लियर क्लियर मार्केट साइडवेज जोन में जा रहा है भाई। ना तो ये अपने ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दे रहा है, तभी तो हमारे लिए एक सेटअप है, एक अपॉर्चुनिटी है कि भाई मार्केट ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन देके नीचे चलेगा। तो यहाँ पे लॉजिक भी समझ में आ रहा है कि भाई गैप फिलिंग हो सकती है, प्रीवियस डे हाई पे सपोर्ट ले सकता है या प्रीवियस डे क्लोजिंग पे सपोर्ट ले सकता है, ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दे रहा है, काफी सारे लॉजिक है। ऊपर की तरफ मार्केट ने जैसे यहाँ पे ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया, कुछ भी दिया हो, जब तक आपके लिए एक रेजिस्टेंस जोन है ऊपर, तब तक ऊपर की अपॉर्चुनिटी नहीं बन सकती।
दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना, इससे हमारा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है और हमें पता भी लगता है कि आपको कंटेंट पसंद आ रहा है। 5000 में आपको लाइक टारगेट रखता हूं, जैसे ही आप इसे अचीव कराते हैं मैं आपको और भी बेहतर कंटेंट जल्दी मैं आपके लिए प्लानिंग कर रहा हूं कि आपको स्ट्रेटजीज वीडियोस भी प्रोवाइड की जाए, कुछ प्राइस एक्शन वीडियोस आपको प्रोवाइड की जाए, जिससे कि आपकी लर्निंग और भी ज़्यादा बेहतर हो। लॉजिक आपको काफ़ी पसंद आ रही है। अभी मंडे को क्या सिचुएशन रहेगी वो भी डिस्कशन करेंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर ये कंटेंट पसंद आ रहा है तो। यहाँ तक चीज़ें क्लियर होगी, समझ में आया कि नहीं कि भाई या तो मार्केट इससे निकालता या फिर मार्केट इस रेजिस्टेंस जोन को निकालता, तब कुछ सोचते, उससे पहले हम कुछ भी नहीं सोच सकते हैं। समझ में आ गया? इसलिए मैंने आपको सबसे पहले ये वाला रेजिस्टेंस जोन दिखाया, जो कि हमने काफी दिनों से मार्क करके रखा हुआ है कि यहाँ पे मार्केट के लिए एक रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटी हो सकती है। समझ में आया? आपके लिए एक और जानकारी दे दूं कि अभी कोर्सेज पर दीपावली के लिए 50% ऑफ किया है। इससे पहले ऑफर खत्म हो जाए, आप इस ऑफर का फायदा उठा सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। तो जैसे ही आप एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, कोर्स पे जाएंगे, तो अवेलेबल ऑफर के नीचे आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको दो मिलेंगे, how to trade intraday strategy, ये पार्ट 1 है, पहले पार्ट 1 करना। जिन्होंने पार्ट 1 कर रखा है वो ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज कर सकते हैं, वो पार्ट 2 है, आप पार्ट 2 कर सकते हैं। सभी पे 50% का ऑफ कर दिया गया है, जिससे पहले हमने ये ऑफर कभी भी नहीं दिया है 50% तक। इससे पहले हम इसे ख़त्म कर दें, आप जाके इन छुट्टियों का फ़ायदा उठा सकते हैं और अपनी लर्निंग को और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। आइए अब हम वापस वहीं पे आते हैं। अब यहाँ तो डिस्कशन करने की ज़रूरत है नहीं कि मार्केट एक रेजिस्टेंस जोन पे खड़ा है। अब इसका मतलब देखो, मैं आपको एक बात और समझा देता हूँ। काफ़ी लोग ये सोचने लग जाते हैं कि भाई अगर रेजिस्टेंस जोन पे आ गया तो रिवर्सल आएगा ही आएगा। भाई देने को मार्केट ब्रेकआउट भी दे सकता है, साइडवेज भी जा सकता है। तो यहाँ से ये नहीं होता कि भाई आप ब्रेकआउट पे पॉजिटिव साइड पोजीशन बनाना शुरू कर दो या रिजेक्शन सोच के नेगेटिव साइड पोजीशन बनाना शुरू कर दो, ये नहीं। प्राइस एक्शन देखो, ठीक है। हो सकता है मार्केट साइडवेज चला जाए, साइडवेज चला जाए तो अवॉइड करना होता है मार्केट को, क्योंकि ये सिचुएशन आप पहले भी फेस कर चुके हो। यहाँ पे देखो कितना मार्केट साइडवेज रहा था इस जोन में, वहीं पे मार्केट घूमता रहा था। ये चीजें मार्केट पहले भी कर चुका है। चीजें समझ में आई जो मैंने समझाई। आइए वापस वहीं पे आते हैं, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं। यहाँ पे चीज़ें समझने की कोशिश करते हैं, जल्दी से अपनी चीज़ें मार्क करते हैं। यहाँ पे मार्केट ने आपको एक पैटर्न भी क्रिएट करके दे रखा है। मैंने आपको 4 पैटर्न बताए हैं कि जब जब मार्केट साइडवेज जाएगा पॉसिबिलिटी हो जाती है कि आपको कोई सा ना कोई सा पैटर्न दिखाई दे जाए। कौन कौन से पैटर्न है? ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलके बना हुआ पैटर्न और एक पैरेलल पैटर्न। कौन सा पैटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहा है? ये वाला पैटर्न आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ऊपर की तरफ आपको रेजिस्टेंस, नीचे की तरफ आपको सपोर्ट। कोर्स में अच्छे तरीके से बताया गया है कि भाई कहाँ पे एंट्री क्रिएट करनी है, कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है, क्या आपका टारगेट होना चाहिए, सारी चीज़ें वहाँ आपको प्रॉपर एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन की गई है। आइए अभी सिनेरियो को समझते हैं।
अगर मार्केट आपको फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, पहले मार्क कर लो, ये आपका क्या होगा, प्रीवियस डे हाई हो गया, ये आपका क्या हो गया, प्रीवियस डे लो हो गया, ये क्या है आपका प्रीवियस डे क्लोजिंग है। प्रीवियस डे लो और प्रीवियस डे क्लोजिंग काफी नजदीक है, ये भी हमने नोट कर लिया। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो इस सिचुएशन पे आपके लिए एक स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी है प्रीवियस डे हाई तक, ठीक है। अगर फ्लैट ओपन हुआ मार्केट, इसका अगर मार्केट ब्रेकआउट देके चलता है, ज्यादा बेहतर ये है मार्केट इसकी रिस्पेक्ट करे, टाइम स्पेंड करे, तब ब्रेकआउट दे, वो ज्यादा बेहतर है। उस सिचुएशन पे आपके लिए पॉजिटिव साइड अपॉर्चुनिटी बन सकती है। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया, आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिचुएशन पे अगर मार्केट प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन देता है, प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन का इंतजार करना, क्योंकि एक तो मार्केट रेजिस्टेंस जोन पे खड़ा है, रिजेक्शन ले जाएगा। अगर प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन मिल गया और प्राइस नीचे सस्टेन कर गया तो आपको और भी ज़्यादा बेहतर अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं कि इस सिचुएशन पे जो सेकंड का डे हाई रहेगा, यहाँ पे आपकी सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज बन सकती है। इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो सेकंड का जो डे क्लोजिंग है वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज पॉसिबिलिटी बन सकती है। इसका भी ब्रेकडाउन मिल गया तो सेकंड के डे लो पे सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। वहीं पे अगर आपको ज़्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल गई, भाई मार्केट में ये सिनेरियो अब चल चुका है, यहाँ पे देखा आपने सेकंड को भी हमें एक बड़ी गैप अप ओपनिंग मिली, यानी कि मोमेंटम जो आना था वो गैप अप ओपनिंग में ही आ गया। थर्ड को भी हमने यही ऑब्जर्व किया, मार्केट में जो मोमेंटम आना था वो गैप अप ओपनिंग में ही आ गया, मार्केट एक गैप अप ओपनिंग देके साइडवेज हो गया। इसलिए तो कुछ थ्योरीज आपके लिए बनाई गई है कि भाई बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, इन चारों चीजों से हम दूर रहते हैं। इसके साथ साथ साइडवेज मार्केट से भी, ये चारों एक तरह की चलती ट्रेन होती है। अगर आपको ज्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल रही है तो इसका मतलब ट्रेड को अवॉइड करो। सिंपल सिंपल सा अपना ट्रेडिंग डे हाई मार्क करो और ट्रेडिंग डे लो मार्क करो। अगर मार्केट रेस्पेक्ट करके एक मोमेंटम दे के ब्रेकआउट दे के चल रहा है, ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दे के चल रहा है, तो आपके लिए पॉजिटिव साइड अपॉर्चुनिटीज हो सकती है। लेकिन ध्यान एक बात रखनी होती है, ऐसे सिचुएशन पे हाफ क्वांटिटी में काम करना ज़्यादा बेहतर रहता है, क्योंकि गैप अप ओपनिंग के दौरान ही मार्केट काफ़ी अच्छा मोमेंटम आपको दे चुका है अगर ज़्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग दे रहा है। सिचुएशन समझ में आई? इसी चक्कर में जब ज़्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग मिलती है अधिकतर मार्केट साइडवेज हो जाता है। जैसे आपने ये वाला सिनेरियो देखा, कोई खास मोमेंटम नहीं आता हुआ दिखाई दिया। पहली चीज़ समझ में आई। दूसरी चीज़ आपको ये भी ध्यान रखनी है, एक तो मैंने बता दिया हाफ क्वांटिटी में, दूसरा ट्रेडिंग डे हाई मार्क करना है और ट्रेडिंग डे लो। अगर मार्केट ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन देने लग गया तो इसका मतलब मार्केट कहीं ना कहीं उस गैप को फिलिंग करने की कोशिश कर सकता है जो मार्केट ने बड़ी गैप अप ओपनिंग दे के दिया है। तो उस सिचुएशन पे आपके सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज प्रीवियस डे हाई पे बनती हुई दिखाई दे सकती है। सिचुएशन समझ में आई। वहीं पे अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देता है, गैप डाउन ओपनिंग का सिनेरियो डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है।
ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देता है तो आपको फोकस रखना है सेकंड के डे हाई पे। अगर मार्केट इसी के आसपास आपको गैप डाउन ओपनिंग दे रहा है, इसका मतलब मार्केट अपने प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन दे चुका है। अब देखना यह है कि मार्केट इस पे सपोर्ट लेता है कि नहीं। अगर सपोर्ट लेके ऊपर चलने लगा है तो आपके लिए रजिस्टेंस की पॉसिबिलिटी हो जाएगी प्रीवियस डे लो, इसका ब्रेकआउट मिल गया तो प्रीवियस डे हाई, और ऊपर ये एक रजिस्टेंस जोन भी है जो हमने वन डे के टाइम फ्रेम पे देखा था। लेकिन अगर मार्केट यहीं पे ही टाइम स्पेंड करके, भाई जहां पे मार्केट ने जो सेकंड का डे हाई है और यह हमारा प्रीवियस डे लो है, इसी के बीच मार्केट घूमना शुरू हो गया, इसका मतलब मार्केट साइडवेज चला गया, नो ट्रेड। अगर मार्केट ने यहाँ पे टाइम स्पेंड करके ब्रेकडाउन दे दिया तो इसका मतलब मार्केट में सेलर्स को हावी होते हुए दिखाई दे रहा है। तो इस सिचुएशन पे सेकंड की प्रीवियस डे क्लोजिंग और सेकंड का डे लो आपके लिए सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। यहाँ तक चीज़ें समझ में आई। लास्ट में मैं आपको फिर से याद दिला दूं, लाइक जरूर करना, इससे हमारा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है और हमें प्रोत्साहन भी मिलता है कि हम इसी तरह के कंटेंट आपको प्रोवाइड कराएं। और साथ ही साथ 50% का ऑफ चल रहा है, अगर आपने पार्ट 1 कर लिया है आप पार्ट 2 कर सकते हैं, उससे आपकी और भी ज़्यादा लर्निंग इस पॉलिश हो जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब करना। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.